अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं सैयदा मोमिना बुखारी हाजिर हूँ आपके सामने एक न्यू वीडियो के साथ, एक न्यू टॉपिक के साथ और एक न्यू चैप्टर के साथ। तो आज हम लोग जो है चैप्टर नंबर 11 जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं ग्रेड 7 General Science का, जो कि है Technology in Everyday Life। इस चैप्टर में हम जो है Technology किस तरह से हमें, अ, हमारी डेली रूटीन में और हमारी डिफरेंट फील्ड्स में जो होती है वो यूज़ हो रही है आजकल, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहला टॉपिक स्टार्ट करते हैं जो कि है Drip and Sprinkler Irrigation। अब हम, अ, Drip Irrigation और Sprinkler Irrigation के बारे में पढ़ेंगे। Drip Irrigation होती है कि प्लांट्स को, अ, बाय ड्रिपिंग, अ, प्रोसेस जो होती है वो वाटर, अ, उनको हम जो प्रोवाइड करते हैं ताकि उन वो, अ, जो है उनको वाटर सप्लाई होता रहे और उनकी जो होता है क्लोरोफिल, अ, या फूड प्रिपरेशन का जो प्रोसेस होता है वो रुके ना, वो कॉन्टीन्यूस चलता रहे। जैसा कि आ, जब क्रॉप्स, अ, जो क्रॉप्स होती है खेतों में जब फसलें उगाई जाती हैं या प्लांट्स को, अ, किया जाता है, उगाए जाते हैं, उनके सीड को, अ, बरेड किया जाता है, तो क्या, अ, हम लोग उसके लिए, उसके प्रोसेस के लिए एक ड्रिपिंग का प्रोसेस जो होता है वो बहुत यूज़फुल, अ, होता है, जिसमें ये होता है कि हमें बार-बार अब उसे, अब एक सीड जो है या एक प्लांट जो है, जब हम उसको एक, अ, अ, किसी भी अ, जगह पर जब हम उसको जो है वो, अ, उसको दबो, अ, बोएंगे तब उसको जो है वो पानी की ज़रूरत पड़ेगी, पानी की ज़रूरत बार-बार पड़ेगी, लेकिन, अ, क्योंकि गर्मी की शिद्दत इतनी ज़्यादा होगी कि जितना भी उसे पानी डालेंगे वो फ़ौरन ही खुश्क हो जाएगा, तो अब उसे बार-बार पानी की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसके लिए हमें बार-बार वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग क्या करते हैं, Drip Irrigation का प्रोसेस यूज़ करते हैं, जिसमें ये होता है कि बॉटल्स होते हैं, बॉटल्स जो होते हैं उनके लोअर, अ, उनके जो लोअर एंड है उसको कट किया जाता है और जो उसका जो, अ, टैप कैप होता है, कैप पे जो होते हैं वो होल्स किए जाते हैं और, अ, अ, प्लांट्स के ऊपर वो जो बॉटल होती है वो इ-, इस तरह से कि उसका जो फेस होता है, उसकी जो कैप वाला पार्ट होता है वो नीचे आ जाता है, जो फेस वाला पार्ट होता है, और जो उसका, अ, लोअर पार्ट होता है वो ऊपर आ जाता है, जिसमें ये होता है कि हम ऊपर की तरफ से उससे पानी डालते हैं और नीचे ड्रिपिंग, अ, की तरह से जो पानी होता है उन होल्स में से उस प्लांट को प्रोवाइड होता रहता है। तो ये Drip Irrigation का प्रोसेस है। नेक्स्ट आता है Sprinkler Irrigation। Sprinkler Irrigation, अ, में होता है कि हम जो होते हैं प्लांट्स को जो, अ, वाटर है वो प्रोवाइड करते हैं, पाइप के थ्रू करते हैं या स्प्रेज के थ्रू जो होते हैं वो वाटर प्रोवाइड करते हैं। क्योंकि, अ, अब ये जो प्रोसेसेस हैं ये किसी बड़ी जगह पे जहाँ पे खेत में अगर आपने फसल बोए हों, अ, बीज बोए हों और वहाँ पर आपने, पौधे उगाए हों, जैसे सब वेजिटेबल्स को आपने किया, फ्रूट्स के जो पौधे लगाए हों तो, तो बागों में, वहाँ पर ये प्रोसेसेस यूज़ होते हैं, क्योंकि वहाँ पे आप इतने ज़्यादा आपने एक साथ उगाए होते हैं प्लांट्स कि आप बारी बारी एक एक को जाकर पानी देना मुश्किल हो जाता है। तो आप Drip इरिगेशन का प्रोसेस करते हो, जिससे आप हर प्लांट पे जो होते हैं वो एक बॉटल जो होते हैं उस पर लगा देते हैं, उस पर फिक्स कर देते हैं, जिसमें से वाटर जो होता है वो उसे सप्लाई होता रहता है। और नेक्स्ट Sprinkler Irrigation का प्रोसेस है जो इसमें स्प्रेज का यूज़ किया जाता है वाटर प्रोवाइड करने या पाइप के थ्रू जो होता है वो वाटर प्रोवाइड किया जाता है। तो इस तरह से हमारा जो Drip इरिगेशन का या Sprinkler Irrigation की जो Technology है वो इस तरह से यूज़फुल होती है। अब नेक्स्ट टॉपिक में इंशाअल्लाह ताला हम और भी टेक्नोलॉजीज़ के बारे में पढ़ेंगे जो हम अपनी डेली लाइफ में यूज़ कर रहे हैं। तब तक के लिए मेरी वीडियो देखिएगा, कुछ ना समझ आए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। अल्लाह हाफिज़।